नमस्कार दोस्तों, electronic Nayak पर आपका स्वागत है। तो यार आज जो मैं वीडियो लाइव टीवी के ऊपर लाया और इसकी प्रॉब्लम मैं आपको बता दूं, इसमें जो हमारे आउटपुट वोल्टेज होते हैं, जो हमारे 110 के हो गए, वर्टिकल के हो गए, वो सभी वोल्टेज जो हमारे आउटपुट वोल्टेज बनते हैं, जैसे साउंड के लिए 12 वोल्ट, मैंने इसी के लिए जाते हैं 5 वोल्ट, 3 वोल्ट, जो उससे पहले यहाँ पर 8 12 वोल्ट बनते हैं, सभी वोल्टेज कम बन रहे हैं, ठीक है। ये इसकी प्रॉब्लम है। तो एक बार मैं आपको चेक करा देता हूँ, फिर उसके बाद डायरेक्ट मैं इस फॉल्ट को क्लियर करके दिखा दूंगा, क्योंकि मैंने फॉल्ट क्लियर कर लिया। तो देखिए मैं वायर्स का सोल्डिंग कर देता हूँ और लगा देते हैं इसका वायर, ठीक है, ये लग गया। तो ये रहा मेरा कनेक्शन बोर्ड का। देखिए मैं लगाता हूँ सीरीज में और मैं स्विच दबा देता हूँ। तो सबसे पहले जो हमारा कैपेसिटर है यहाँ पर हम डायरेक्ट चेक करते हैं। डीसी पे मैंने मीटर को सेट कर लिया 600 की रेंज पर, और मैं प्लस की जगह प्लस और माइनस की जगह माइनस रखता हूँ। और यहाँ पर देखिए 290 लगभग लगभग हमारे बन रहे हैं। यहाँ पर हमारे इनपुट वोल्टेज जो कैपेसिटर के पास है वो एकदम सही बन रहा है। अब यहाँ से देखते हैं हमारे ट्रांसफार्मर के पास, ये देखिए प्राइमरी चेक करते हुए जाते हैं, यहाँ पर भी ठीक है। फिर डायरेक्ट हम इस प्रिंट में देखते हैं, तो देखिए यहाँ पर मैं कुछ सेकंड के लिए रखूँगा क्योंकि यहाँ पर मीटर उड़ने का डर होता है। ये देखिए यहाँ पर भी सही बन रहा है हमारा वोल्टेज। तो देखिए अब मैं आपको इसके एक बार आउटपुट वोल्टेज चेक करवा देता हूँ। ये देखिए 110 का सबसे पहले यहाँ पर देखिए वोल्टेज, देखिए नोट कीजिए 68 ऐसे कुछ बन रहा है, ठीक है, अप डाउन हो रहा है वोल्टेज, जबकि यहाँ पर 110 100 कम से कम 110 तो रहने चाहिए थे, जो हमारे फिक्स वोल्टेज वो कम से कम होने चाहिए 110 वोल्ट। अब देखिए इसके सेकंड से दूसरे डाइवर्ट की यहाँ पर जो vertical section है, मैं मीटर को 200 की रेंज पे सेट करता हूँ। यहाँ पर कम से कम 12 से, तो देखिए यहाँ पर कम से कम हमें 24 वोल्ट के लगभग लगभग मिलने चाहिए थे। तो देखिए यहाँ पर भी हमारा थोड़ा वोल्टेज कम है। और यहाँ के देखिए, ये देखिए यहाँ पर कम से कम हमें 12 वोल्ट मिलने चाहिए थे, यहाँ पर वोल्टेज कम बन रहा है। देखिए यहाँ पर 6-7 बन रहे हैं। और लास्ट हमारा जो साउंड सेक्शन का इसको देख लेते हैं डबल, तो यहाँ पर देखिए 12 की जगह सिर्फ 8 आ रहे हैं, ठीक है। तो ये जब भी जो भी हमारे आउटपुट वोल्टेज वो सभी कम बन रहे हैं, ठीक है। अब इस तरह की प्रॉब्लम होती है तो कहीं बंदे का सकते हैं हमारा जो इनपुट सेक्शन इसमें प्रॉब्लम है। ऐसा जरूरी नहीं है कि इनपुट सेक्शन में प्रॉब्लम हो सकती है, आउटपुट सेक्शन में भी प्रॉब्लम हो, पर कई बार ऐसे केस होते हैं कि उसमें इनपुट सेक्शन में भी प्रॉब्लम होती है, ठीक है। पर इस तरह की प्रॉब्लम मैंने आपको एक वीडियो दिया इससे पहले, उसमें मैंने कहा था कि जो ऑप्टोकपलर सेक्शन है इससे सेक्शन से कुछ भी हो सकता है, इनपुट में हो सकता है, आउटपुट में हो सकता है। तो देखिए मैंने यहाँ पर कुछ रेजिस्टेंस चेंज किए थे, ये देखिए मैं स्विच को बंद कर देता हूँ। ये देखिए यहाँ पर कुछ रेजिस्टेंस लगे थे, मैंने चेंज कर कर देखा था, उनसे बात नहीं बनी। तो इस तरह की प्रॉब्लम आती है, मैं आपको बता दूं इस प्रॉब्लम से हमें टीवी पर क्या क्या इफेक्ट पड़ते हैं। तो मैं आपको बता दूं, कभी 110 आपके वोल्टेज कम बने या कोई सब सेक्शन के वोल्टेज कम बने तो अधिकतर चांसेस होते हैं कि हमारे जो प्रीसेट हो ये खराब हो, फिर ऑप्टोकपलर सेक्शन से प्रॉब्लम हो सकती है, पर होती है इसी सेक्शन से, इनपुट में हो सकती है, आउटपुट में हो सकती है, ठीक है। और ये कभी हमारे वोल्टेज कम बनते हैं, इसके कारण हमें टीवी का कहीं बार स्क्रीन छोटी बनती है, फिर स्क्रीन हिलने लगती है, फिर स्क्रीन बनती ही नहीं, या फिर टीवी स्टार्ट ही नहीं होती है, इस तरह की प्रॉब्लम आती है। तो इसीलिए मैंने सोचा इसके ऊपर एक वीडियो दे दूँ। तो ठीक है, इसका प्रीसेट हम चेंज करते हैं और ये प्रॉब्लम सोल्व करते हैं। इसी के कारण कि हमारी टीवी जो है स्टार्ट नहीं हो रही। ये लगा हमारा प्रीसेट, देखिए इसका नंबर है, मैं आपको बता दूं 202। तो इसी नंबर का मैं दूसरा प्रीसेट डाल दूंगा। तो ये रहा मेरे पास दूसरा प्रीसेट, वही नंबर का 202 नंबर का, और ये रहा वो जो ख़राब है, ठीक है। इसे हम लगाते हैं तो हमारा प्रीसेट लग चुका है, ठीक है। अब देखिए कई बार क्या हमको प्रीसेट के वोल्टेज सेट करने पड़ते हैं, तो आपको कभी ऐसा डाउट है तो आप जो इसके 110 के जो सेक्शन जा रहे हैं इसे ओपन कर दीजिए, क्योंकि इस तरह की करंट आगे ना जाए, और यहाँ पर आप 110 वोल्टेज फिक्स सेट कर लीजिए, ठीक है। तो मैं इसके जो 110 का जो सेक्शन है इसे अभी ओपन कर देता हूँ अच्छी तरह से। ये देखिए मैंने ओपन कर दिया है, आपको इस तरह से ओपन कर देना है अच्छी तरह से, ताकि एक दूसरे में टच ना हो, ठीक है। ये देख लीजिए, और स्विच दबाता हूँ तो देखिए यहाँ पर वोल्टेज देखिए बन चुके हैं, और यहाँ पर भी देखिए, ये देखिए 20 वोल्टेज यहाँ पर भी आ चुके हैं, और लास्ट का देख लीजिए, ये देखिए। तो ठीक है, एक बार टीवी को चालू करके देखते हैं। तो देखते हैं एक बार टीवी को चालू करके। ये सीरीज में लगा है मेरा, ये देखिए सीरीज बल्ब लगा है, बल्ब ग्लो होने लगा। और यहाँ पर देखिए ये हो चुकी है। सीरीज में लगने के कारण क्या लाइट ब्लिंकिंग होती है। तो ठीक है, मैं इसे डायरेक्ट लगाता हूँ। और ये देखिए हमारी चालू हो चुकी है। ये ओनिडा का, खैर लोकल है, चाइना के, सिर्फ लगा है नाम से। तो ये हमारे प्रॉब्लम सोल्व हो चुकी है। तो अब लास्ट में आपको बता दूं इसमें प्रीसेट ही क्यों खराब हुआ। तो देखिए मैं आपको एक सीधी सी बात बताता हूँ, जो प्रीसेट है इसका जो काम है आपको बता दूं, वोल्टेज को कंट्रोल करता है, यानी कि वोल्टेज को कम ज्यादा करने के काम आता है। और कहीं बार इसके अंदर थोड़ा सा कुछ बारीक जो रहता है, कोई भी थोड़ा सा भी ओपन हो जाता है, उस कंडीशन में हमारे वोल्टेज फिक्स नहीं हो पाते, इसलिए अधिकतर केस में यही खराब होता है। तो कभी आपके पास इस तरह की प्रॉब्लम आए तो प्रीसेट को जरूर ट्राई कीजिए, और फिर भी आपकी प्रॉब्लम सोल्व नहीं होती है तो आप एक काम कीजिए, जो उसका सेक्शन से रिलेटेड 3 रेजिस्टेंस लगे हैं, ये देखिए, इन्हें जरूर ट्राई करना। ऑप्टो केपलर को चेंज करके जरूर देखिए एक बार। तो बस अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।